नमस्कार दोस्तों, इस video में हम बात करने वाले हैं high blood pressure के बारे में और जानेंगे कि कैसे आप अपनी high blood pressure की समस्या को जड़ से ठीक कर सकते हैं और वो भी बिना किसी Medicine के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि High BP के क्या क्या कारण हो सकते हैं। नंबर वन, अनहेल्दी लाइफस्टाइल, जैसे सुबह जल्दी न उठना, रात में देर से सोना, कुछ भी फास्ट फूड वगैरह खा लेना। नंबर दो, बहुत ज़्यादा गुस्सा करना। नंबर तीन, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेना। नंबर चार, फिजिकली इनएक्टिव रहना, योगा एंड एक्सरसाइज वगैरह न करना। नंबर पाँच, जंक फूड व कोल्ड ड्रिंक आदि का ज़्यादा प्रयोग करना। नंबर छः, अच्छी नींद न लेना या रात में देर तक जागना। नंबर सात, बहुत ज़्यादा धूम्रपान व अल्कोहल का प्रयोग करना। आइए अब जान लेते हैं इसके लक्षणों के बारे में, जैसे सिर दर्द के साथ साथ चक्कर आना, छाती में दर्द के साथ heart के राइट साइड में दबाव महसूस होना, सांस लेने में कठिनाई होना तथा बहुत ज़्यादा थकान महसूस होना। High BP की समस्या ज़्यादा बढ़ने पर आपको heart अटैक, kidney तथा brain स्ट्रोक भी आ सकता है। आइए अब जान लेते हैं इसके treatment के बारे में। इसके लिए आपको लेनी है किशमिश। जी हाँ, सही सुना आपने, किशमिश से आप अपनी High BP की समस्या को जड़ से ठीक कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि इसका यूज कैसे करना है। सबसे पहले आपको बत्तीस किशमिश लेकर अच्छे से धोकर रात में पानी में भिगो देनी है। आपको सुबह खाली पेट इन किशमिश को एक एक करके खूब चबा चबा कर खाना है और साथ में इनके पानी को भी पी लेना है और इन किशमिश को खाने के आधे घंटे बाद तक कुछ भी ना खाए। आप जानते हैं कि ये आपकी बॉडी में कैसे वर्क करती है। किशमिश हमारे रक्त को साफ करने के साथ साथ हमारे शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को घटाता है। यह हमारी नसों में ब्लॉकेज को ठीक करता है तथा हमारे heart को मजबूती प्रदान करता है तथा आपको हृदय आघात से बचाने में आपकी मदद करता है। ये आपके मोटापे को भी कम करने में काफ़ी मदद करता है। किशमिश आपके मेटाबॉलिज्म लेवल को कंट्रोल करता है, जिससे आपका बॉडी वेट मेंटेन रहता है। यह आपके लीवर तथा आंतों की सफाई करता है तथा शरीर से विषैले पदार्थों को बाहर निकालता है, जिससे कॉन्स्टिपेशन, एसिडिटी जैसी प्रॉब्लम भी ठीक हो जाती है। किशमिश में भरपूर मात्रा में potassium, magnesium, iron, vitamin A, vitamin C, vitamin B six तथा फोलिक एसिड पाया जाता है तथा साथ साथ इसमें काफ़ी मात्रा में फाइबर तथा एंटीऑक्सीडेंट भी पाए जाते हैं। अब बात कर लेते हैं कि अगर आप डेली किशमिश खाते हैं तो इसके आपको और क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं। नंबर वन, आपकी स्किन पर ग्लो आएगा। नंबर टू, खून की कमी या एनीमिया ठीक होता है। नंबर तीन, अगर आपका वेट नहीं बढ़ता तो ये आपके वेट को बढ़ाने में भी हेल्पफुल है। नंबर चार, आपकी ज़्यादातर पेट से जुड़ी समस्याओं को ये ठीक करता है। नंबर पाँच, आपकी बॉडी को दिन भर एनर्जी प्रदान करने के साथ साथ आपके शरीर को ताकत प्रदान करता है। इसके साथ साथ आप डेली योगा, मेडिटेशन और एक्सरसाइज ज़रूर करें।
इससे आपकी बॉडी में बहुत सारे चेंजेस आने वाले हैं और आपकी High BP की प्रॉब्लम एकदम ठीक हो जाएगी। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो चैनल को Subscribe करें और video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एंड लाइक और कमेंट करना ना भूलें।